नमस्कार, Khabar HP में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए नजर डालते हैं हिमाचल प्रदेश से जुड़ी आज की ताजा तरीन खबरों पर, लेकिन उससे पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिए। साथ ही हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन जरूर करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं हिमाचल से जुड़ी हुई खबरों को जानने का सिलसिला। दस जून को डीएलएड की प्रवेश परीक्षा, अठारह से टेट लेगा स्कूल शिक्षा बोर्ड। यहाँ देखें पूरा शेड्यूल। जी हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड दस जून को डीएलएड सीईटी के लिए प्रवेश परीक्षा लेगा। इसके अलावा वर्ष में दो बार ली जाने वाली अध्यापक पात्रता परीक्षा टेट के लिए भी शिक्षा बोर्ड ने तिथियां घोषित कर दी है। वहीं आपको बता दें कि पहला टेट 18 जून से 2 जुलाई, जबकि दूसरा टेट 26 नवंबर से 9 दिसंबर तक होगा। वहीं हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष डॉक्टर निपुण जिंदल ने बताया कि हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड वर्ष से एक बार डीएलएड की प्रवेश परीक्षा तथा दो बार अध्यापक पात्रता परीक्षा करवाता है। इसके लिए बोर्ड ने अभी से ही तिथियां निर्धारित कर दी गई है। अब राशन डिपो में मिलेगा विटामिन ए और डी युक्त खाद्य तेल, सरकार ने लिया फैसला। जी हिमाचल के साढ़े उन्नीस लाख राशन कार्ड उपभोक्ताओं को अब डिपो में और अधिक पौष्टिक खाद्य तेल मिलेगा। तेल को फोर्टिफाइड कर इसमें विटामिन ए और डी पौष्टिक तत्व मिलाए गए हैं। वहीं लोगों के स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए प्रदेश की सुक्खू सरकार ने यह फैसला लिया है। अभी लोगों को आयरन, फॉलिक एसिड युक्त आटा दिया जा रहा है। अब पौष्टिक तत्व युक्त तेल की सप्लाई शुरू कर दी गई है। वहीं राशन कार्ड उपभोक्ताओं को पहले से ही आयरन और आयोडीन युक्त नमक उपलब्ध करवाया जा रहा है। हिमाचल सरकार की ओर से उपभोक्ताओं को सब्सिडी पर तीन दालें, मालका मांस और दाल चना, दो लीटर तेल, रिफाइंड और सरसों, चीनी और नमक उपलब्ध कराया जा रहा है। एक घंटा भी नहीं टिका एनुअल फंक्शन पर रोक लगाने का ऑर्डर, सरकार ने वापस लिया आदेश। जय प्रदेश सरकार ने सीनियर सेकेंडरी स्कूलों में एनुअल फंक्शन पर रोक लगाने के फैसले को एक घंटे बाद ही वापस लिया है। इसको लेकर सरकार की तरफ से अधिसूचना जारी कर दी गई है। बता दें कि इससे पहले सरकार की तरफ से प्रदेश के सभी सीनियर सेकेंडरी स्कूलों में होने वाले एनुअल फंक्शन पर तुरंत प्रभाव से रोक लगा दी गई थी। इसको लेकर उच्च शिक्षा विभाग के निदेशक डॉक्टर अमरजीत कुमार शर्मा की ओर से सभी स्कूलों को एनुअल फंक्शन पर रोक लगाने के आदेश जारी किए थे, लेकिन अब सरकार अपने ही फैसले से पलट गई है और एनुअल फंक्शन पर रोक लगाने के फैसले को वापस ले लिया है। हिंडनबर्ग के खुलासे से बिगड़ी देश की अर्थव्यवस्था, अडानी को बचाने का प्रयास कर रही केंद्र सरकार। जे मुख्यमंत्री के प्रधान मीडिया सलाहकार नरेश चौहान ने कहा कि हिंडनबर्ग के खुलासे के बाद देश की अर्थव्यवस्था को बहुत बड़ा धक्का लगा है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस न तो देश की संपत्ति को बर्बाद होते देख सकती है और न ही लोगों के साथ किसी भी प्रकार का अन्याय सहन कर सकती है। वहीं नरेश चौहान ने गुरुवार को प्रदेश कांग्रेस मुख्यालय राजीव भवन में पत्रकार वार्ता को संबोधित कर रहे थे। इस मौके पर उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी न तो देश के लोगों की आवाज सुन रहे हैं और न ही विपक्ष की। वहीं देश के इतिहास में पहली बार विपक्ष के नेताओं के भाषण के अंश ही हटा दिए गए जो प्रधानमंत्री और अडानी से संबंधित थे। जनरल पोस्ट ऑफिस शिमला समेत तीन शाखाओं में सीबीआई की दबिश। जे केंद्रीय जांच ब्यूरो ने विजिलेंस के साथ मिलकर वीरवार को शिमला में जनरल पोस्ट ऑफिस सहित काम्बर मेयर और एजी स्थित पोस्ट ऑफिस में दबिश दी। सीबीआई की शिमला ब्रांच की टीमों और विजिलेंस ने तीनों कार्यालय से कई तरह का रिकॉर्ड कब्जे में लिया है। वह शिकायतें मिलने के बाद सुबह ग्यारह बजे से शाम आठ बजे तक वित्तीय अनियमितताओं और नियुक्तियों से जुड़ा रिकॉर्ड खंगाला गया। वहीं आपको बता दें कि जल्द ही इस संबंध में एफआईआर दर्ज हो सकती है।
सीयू में 9 से 12 मार्च तक होने वाली परीक्षाओं की तिथि बदली, जाने नया शेड्यूल। जी हिमाचल प्रदेश केंद्रीय विश्वविद्यालय में 9 से 12 मार्च तक होने वाली अंत अवधि की परीक्षाओं की तिथि में बदलाव किया गया है। सीयू प्रशासन ने यह फैसला इस दौरान केंद्रीय विश्वविद्यालय में होने वाली इंटर यूनिवर्सिटी पावर लिफ्टिंग प्रतियोगिता के चलते लिया है। वहीं आपको बता दें कि अब यह परीक्षाएं चौदह से सत्ताईस मार्च के बीच होगी। वहीं हिमाचल प्रदेश केंद्रीय विश्वविद्यालय की ओर से यह परीक्षाएं मार्च माह के दूसरे सप्ताह में करवाई जानी थी। स्नातक डिग्री कोर्स का बदलेगा सिलेबस, एचपीयू की बैठक में हुआ मंथन। जे राष्ट्रीय शिक्षा नीति को सत्र 2023 में लागू करने के लिए स्नातक डिग्री कोर्स के पाठ्यक्रम में नीति के अनुरूप बदलाव किया जाएगा। पाठ्यक्रम में भारतीय ज्ञान परंपरा और मातृभाषा और समय रोजगार के लिहाज से आवश्यक बदलाव किया जाएगा। यह बात बुधवार को विश्वविद्यालय में राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लागू करने को लेकर हुई बैठक की अध्यक्षता करते हुए प्रति कुलपति प्रोफेसर ज्योति प्रकाश ने कही। उन्होंने कहा कि शिक्षा नीति को पूरे प्रदेश भर में लागू किया जा रहा है, इसलिए हिमाचल प्रदेश में भी इसे लागू किया जाना है। वहीं नीति को लागू करने से पूर्व इसके लिए हर तरह से तैयारियां करनी होगी। वहीं डॉक्टर चंदेल ने कहा कि नीति को लागू करने से पूर्व हर शिक्षक को नीति को समझना होगा। उन्होंने कहा कि इकतीस मार्च तक स्नातक डिग्री कोर्स के पाठ्यक्रम को तैयार किया जाएगा। पौने दो लाख से ज्यादा किसानों की अटक सकती है किसान निधि की चौदहवीं किस्त। जी हाँ, ई केवाईसी न कराने वाले किसानों को प्रधानमंत्री सम्मान निधि योजना का लाभ उठाने से वंचित होना पड़ेगा। वहीं हिमाचल प्रदेश में नौ लाख चार हजार चार सौ तिरानवे किसान हैं। इनमें से अब तक एक लाख अस्सी हजार छह सौ सत्ताईस किसानों की ई केवाईसी नहीं हो पाई है, यानी बीस फीसदी किसानों ने योजना का लाभ लेने के लिए अपनी आईडी को आधार से लिंक नहीं किया है। वहीं आपको बता दें कि ऐसे किसान सम्मान निधि योजना के तहत मिलने वाली चौदहवीं किस्त का लाभ नहीं ले पाएंगे। सूत्रों की माने तो सरकार किसानों को भले ही तेरहवीं किस्त जारी कर दे, लेकिन इसके बाद किसान योजना से बाहर हो सकते हैं। हालांकि सरकार ने हर जिले में किसानों के ई केवाईसी और आधार अपडेट कराने के लिए तहसीलों के माध्यम से ग्राम पंचायतों में कई शिविरों का आयोजन किया। वहीं पहले फरवरी पाँच फरवरी तक ई केवाईसी के लिए तिथि निर्धारित की थी, इसके बाद पंद्रह फरवरी तय की गई है। अब फिर से अट्ठाईस फरवरी तक तिथि बढ़ा दी है। विजिलेंस ने जब्त किए एक दर्जन अभ्यर्थियों के मोबाइल फोन, अधिकारी पुलिस जांच के दायरे में। जी हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग के जेओआईटी पेपर लीक मामले में विजिलेंस ने बड़ी कार्रवाई की है। अब विजिलेंस ने जेओआईटी के पदों के लिए आवेदन करने वाले उन एक दर्जन अभ्यर्थियों के मोबाइल फोन कब्जे में लिए हैं, जिन्होंने फोन पर आयोग के पूर्व सचिव डॉक्टर जितेंद्र कंवर, गोपनीय शाखा की वरिष्ठ सहायक उमा आजाद या आयोग के अन्य अधिकारियों तथा दलाल संजीव कुमार से बातचीत की है। वहीं मोबाइल फोन कब्जे में लेने के बाद इन्हें जांच के लिए एफएसएल लैब भेजा है। ये वही आपको बता दें कि खास बात यह है कि अगर किसी अभ्यर्थी ने मोबाइल फोन पर कोई डाटा डिलीट किया होगा तो वह भी लैब में रिकवर हो जाएगा। इसके साथ ही प्रदेश भर से तीन दर्जन अभ्यर्थियों को पूछताछ के लिए विजिलेंस थाना हमीरपुर भी तलब किया गया है। नशा रोकने के लिए हिमाचल और पंजाब पुलिस मिलकर करेंगी काम।
जी हिमाचल में बढ़ते नशे के कारोबार पर नकेल कसने के लिए पुलिस ने कवायद शुरू कर दी है। वहीं वीरवार को पंजाब और हिमाचल प्रदेश पुलिस के महानिदेशकों के बीच एक समन्वय बैठक आयोजित की गई। बैठक में फैसला हुआ कि दोनों राज्यों की पुलिस पंजाब हिमाचल की सीमा पर सीसीटीवी कैमरे की संख्या बढ़ाएगी। दोनों राज्य सीमा पर संयुक्त अभियान पर एक साथ काम करेंगे। वहीं क्षेत्र को सुरक्षित रखने के लिए चिट्टा, हेरोइन, नशीली दवाओं की आपूर्ति और अवैध शराब से निपटने के लिए संयुक्त उपाय किए जाएंगे। वहीं बैठक में हिमाचल प्रदेश के पुलिस महानिदेशक संजय कुंडू ने भी सुझाव दिए। रामपुर में ऑल इंडिया बॉक्सिंग प्रतियोगिता के पहले दिन रहा हिमाचल के बॉक्सरों का दबदबा। जी हिमाचल प्रदेश के रामपुर पद्म छात्र स्कूल में सौ Virbhadra Singh all India boxing प्रतियोगिता के पहले दिन की राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजों ने दमखम दिखाया। पहले दिन छियालीस से अड़तालीस किलोग्राम भार वर्ग में राजस्थान के विकास और रेलवे के इरफान के बीच मुकाबला हुआ। इसमें इरफान ने बाजी मारी। वहीं हिमाचल के विशाल और हिमाचल बी के निशांत के बीच हुए मैच में विशाल ने जीत हासिल की। अड़तालीस से लेकर इक्यावन किलोग्राम में हरियाणा के रोहित और अरुणाचल प्रदेश के हेली तनिया के बीच मुकाबला हुआ। इसमें हेली तनिया ने बाजी मारी। वहीं आपको बता दें कि इक्यावन से चौवन किलोग्राम में हिमाचल बी टीम के हिमांशु और राजस्थान के रोहित के बीच हुए मुकाबले हिमांशु विजयी रहे। वहीं संतावन से साठ किलोग्राम में मध्य प्रदेश के हिमांशु और हिमाचल प्रदेश के नवराज के बीच हुए मुकाबले में नवराज ने जीत हासिल की। वाहन दुर्घटना में मृतक के आश्रितों को आठ लाख बिरानवे हजार रुपये का मुआवजा। जिला अदालत चक्कर ने वाहन दुर्घटना में मृतक के आश्रितों को आठ लाख बिरानवे हजार रुपये का मुआवजा अदा करने के आदेश दिए हैं। वाहन दुर्घटना दवा न्यायाधिकरण शिमला ने मुआवजे की राशि अदा करने के लिए इंश्योरेंस कंपनी को जिम्मेदार ठहराया है। वहीं आपको बता दें कि मुआवजे की राशि पर छह फीसदी ब्याज अदा करना पड़ेगा और दस हजार रुपये मुकदमेबाजी का खर्च भी देना होगा। वहीं आश्रितों में मृतक का पति और तीन बच्चे शामिल है। एचपीएसएससी के पूर्व सचिव पर चलेगा अब अभियोग, सरकार ने दी स्वीकृति। एसआईटी अब पेपर लीक में जितेंद्र कंवर के खिलाफ दर्ज करेगी एफआईआर। Himachal Pradesh कर्मचारी चयन आयोग के पूर्व सचिव और कंट्रोलर ऑफ एग्जाम रहे जितेंद्र कंवर के खिलाफ प्रदेश सरकार ने अभियोग चलाने की स्वीकृति दे दी है। आपको बता दें कि एचपीएसएससी से जुड़े पेपर लीक मामले की जांच कर रही स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम के अब जितेंद्र कंवर के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर सकेगी। उत्तराखंड, हिमाचल और पश्चिमी नेपाल में बड़े भूकंप की संभावना, मचेगी भारी तबाही। जी हाल ही तुर्की और सीरिया में भूकंप ने भारी तबाही मचाई। इस भयानक भूकंप ने दुनिया का ध्यान आकर्षित किया है। अब वैज्ञानिक उत्तराखंड, हिमाचल के साथ ही पश्चिमी नेपाल में भी बड़े भूकंप को लेकर सचेत करते नजर आ रहे हैं। वहीं एनजीआरआई हैदराबाद के scientist doctor N Purnachandra Rao ने हिमालयी रीजन में भूकंप आने की संभावना जताई है। ऐसे में एक बड़ा अदृश्य खतरा कभी भी हिमाचल को दहला सकता है, जिसे लेकर अभी से चिंता जताई जा रही है। चलिए वो चलते हैं आज की आखिरी खबर। एक साथ नहीं चलेंगे पूर्व सीएम जयराम और मौजूदा सीएम सुखविंदर के ड्रीम प्रोजेक्ट, राज्य में अब तीन ही अटल स्कूल रहेंगे।
जे पूर्व सीएम जयराम ठाकुर का ड्रीम प्रोजेक्ट अटल आदर्श स्कूल व मौजूदा सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू का dream project Rajiv Gandhi day boarding school एक साथ नहीं चलेंगे। आपको बता दें कि हिमाचल में पूर्व में जयराम ठाकुर के नेतृत्व में अटल आदर्श स्कूल योजना घोषित की गई थी। उस योजना के लिए बजट भी दिया गया था, लेकिन पाँच साल में केवल तीन ही स्कूल बन पाए। अब मौजूदा सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने अपनी सरकार की ड्रीम योजना Rajiv Gandhi day boarding school घोषित की है। ये माना जा रहा था कि अटल आदर्श स्कूल योजना बंद कर दी जाएगी और उसके तहत खुले स्कूलों नई योजना के में लिए जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हो पा रहा है। वहीं सुखविंदर सिंह सुक्खू सरकार ने तय किया है कि प्रदेश में अब तक अटल आदर्श स्कूल योजना के तहत जितने स्कूल बन गए हैं वे पुराने फॉर्मेट में ही चलेंगी। दोस्तों, आज की शानदार खबरों का सिलसिला समाप्त होता है। अगर जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।